Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हम लोग सीखने वाले हैं कुछ Important Points Elimination Reaction के। तो हमने लास्ट वीडियो में इसके मैकेनिज्म को पूरा समझ लिया था कि elimination reaction में हमारे क्या मैकेनिज्म फॉलो होते हैं। तो कुछ हम इसके पॉइंट्स देख लेते हैं। अब सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहले इस रिएक्शन में क्या हो रहा था, हमारा x माइनस बाहर निकल रहा था यहाँ से, है ना, x माइनस बाहर निकल रहा था, इट मीन्स यहाँ पे कार्बोकैटायन बन रहा था। मतलब फर्स्ट स्टेप में क्या हुआ था, x माइनस बाहर निकला, हमारा कार्बोकैटायन बन रहा है यहाँ पर। तो फर्स्ट पॉइंट इसके अंदर क्या है, formation of carbocation, formation of carbocation. Carbocation बनता था, इस वजह से क्या होता था कि यहाँ पर रीअरेंजमेंट पॉसिबल होता है। अगर यहाँ पर कार्बोअनायन बनता या फ्री रेडिकल होता, उस कंडीशन में क्या होता है, रीअरेंजमेंट आप नहीं कर सकते थे। बट यहाँ पर अगर कार्बोकैटायन बन रहा है तो रीअरेंजमेंट पॉसिबल है। अगर ये स्टेबल कार्बोकैटायन नहीं फॉर्म हो रहा तो ये रीअरेंजमेंट करके खुद को स्टेबल बनाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, रीअरेंजमेंट पॉसिबल है, ठीक है, रीअरेंजमेंट इज पॉसिबल। तो एक पॉइंट आपका ये हो गया कि यहाँ पे कार्बोकैटायन बन रहा है, प्लस यहाँ पर रीअरेंजमेंट भी पॉसिबल है, ठीक है। नेक्स्ट हम इसमें क्या देख लेते हैं कि अब कार्बोकैटायन बना, इसमें रीअरेंजमेंट भी पॉसिबल है। नेक्स्ट हमें दिख रहा है कि यहाँ पर क्या हो रहा है, बीटा और H प्लस elimination हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर एक और चीज थी कि ये जो आपका फर्स्ट स्टेप है, ठीक है, ये सबसे स्लोवेस्ट स्टेप है, ठीक है। और आपने पहले भी पढ़ा हुआ था, जो आपकी स्लोवेस्ट स्टेप होती है वही होती है उसकी आरडीएस, यानी रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। मतलब यही स्टेप आपकी रेट डिसाइड कर रही है, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ कार्बोकैटायन बना, रीअरेंजमेंट पॉसिबल है, प्लस यहाँ पर क्या है, यही आपका आरडीएस भी है। आरडीएस क्यों है, क्योंकि ये सबसे स्लोवेस्ट स्टेप है, ठीक है, स्लोएस्ट स्टेप है ये, तो ये आपकी रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। मतलब जितना ये आपका कार्बोकैटायन स्टेबल होगा, जितना स्टेबल कार्बोकैटायन यहाँ पर बनेगा, उतना ज्यादा यहाँ पर इवन elimination होगा। यहाँ पर आप पॉइंट में इसको नोट करते जाइएगा, ठीक है। यहाँ पे ये आरडीएस है, ये स्लो स्टेप है, इसलिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि जितना आपका स्टेबल कार्बोकैटायन बनेगा, स्टेबल कार्बोकैटायन, ठीक है, मतलब जितना अच्छा कार्बोकैटायन बन रहा है, जितना स्टेबल बन रहा है, जितना स्टेबल कार्बोकैटायन है, इट मीन्स क्या हो रहा है, उतना ही ज्यादा यहाँ पर इवन elimination होगा। मतलब आपका जो इवन elimination है वो भी उतना ही यहाँ पर हाई होगा, ठीक है। जितना ये आपका स्टेबल कार्बोकैटायन इंक्रीज करा, मतलब जितना स्टेबल बना उतना इवन elimination आपका ज्यादा हो रहा है। नेक्स्ट हम इसमें समझ लेते हैं, एक पॉइंट तो आप इसको लिख देंगे, इसको आप लैंग्वेज में करके लिख दीजिएगा कि यहाँ पे फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन हो रहा है, इसलिए यहाँ पर रीअरेंजमेंट पॉसिबल है। प्लस यहाँ पर क्या हो रहा है, ये सबसे स्लोवेस्ट स्टेप है जो ये फर्स्ट स्टेप है, इसलिए ये हमारी रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। जितना स्टेबल हमारा कार्बोकैटायन बनेगा उतना ही ज्यादा यहाँ पर इवन elimination reaction होगा। नेक्स्ट एक और पॉइंट आप क्या लिख सकते हैं इसके लिए, यहाँ पर हमने देखा था कि यहाँ पर जब यहाँ हो रहा था बीटा एच प्लस elimination, अब ये क्या चीज थी, मैंने बताया था कि ये जो कार्बोकैटायन बन रहा है ये हुआ अल्फा और इसके बगल वाला हुआ बीटा, यानी यहाँ पर ये अल्फा है और ये बीटा। अब इस बीटा से ही H प्लस आपका निकल रहा था, तो ये है बीटा H प्लस elimination. तो ये जो बीटा H प्लस elimination हो रहा है, तो यहाँ पर आपको मैंने बताया था कि यहाँ पर दो सिचुएशन बनती है। अगर हमने यहाँ पर डेल्टा लगाया, हमने यहाँ पर हीट प्रोवाइड करा, ठीक है, हाई हीट दिया हमने, अगर यहाँ पर ये बेस की तरह बिहेव कर रहा है, जैसे हमने यहाँ पर वीक बेस लिया था, या तो वाटर लिया था या मेथेनॉल या एथेनॉल, तो जब हमने यहाँ पर डेल्टा लगाया इट मीन्स हमने यहाँ पर हाई हीट प्रोवाइड करी, तो जब यहाँ पर ये एज अ वीक बेस जब यहाँ पर बिहेव कर रहा है तो हमारा रिएक्शन होता था ई वन, ठीक है। बट अगर यहाँ पर हमने डेल्टा नहीं लगाया तो ये क्या करता था, यही जो आपका वीक बेस है, अगर हमने यहाँ पर मेथेनॉल एथेनॉल लिया है तो अगर हमने यहाँ डेल्टा नहीं लगाया तो वो एज अ न्यूक्लियोफाइल बिहेव करने लगता था, और जब वो एज अ न्यूक्लियोफाइल बिहेव करता था तो क्या करता था, वो यहाँ आकर इससे अटैच हो जाता था, क्योंकि इसने ऑलरेडी यहाँ से एक्स माइनस लूज किया हुआ है, तो ये इसको अपनी तरफ खींचेगा, इसको अपने साथ जोड़ना चाहेगा, तो यहाँ से आकर ये ओ सी एच थ्री आकर जुड़ जाता था, अगर यहाँ पर C H three O H लिया है तो, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाता था फिर एस एन वन रिएक्शन, ठीक है। तो जब हमने वीक बेस लिया है और डेल्टा लगाया, मतलब जब हमने हाई हीट दिया तो हुआ ई वन elimination, और जब हमने यहाँ पर कोई वीक बेस लिया और हमने यहाँ पर हाई हीट नहीं प्रोवाइड किया या कह लीजिए लो हीट दिया, ठीक है, तो उस सिचुएशन में क्या होगा, वो एज अ न्यूक्लियोफाइल बिहेव करेगा और बनेगा हमारा एस एन वन रिएक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, एस एन वन और ई वन रिएक्शन दोनों होते साथ साथ में ही है, लेकिन एक प्रोडक्ट बनता है आपका मेजर प्रोडक्ट और दूसरा बनता है माइनर। अब जो आपका एस एन वन है, S N one and E one, ठीक है, ये दोनों रिएक्शन होते साथ में ही है आपके, ठीक है। लेकिन क्या होता है, एक प्रोडक्ट आपका बनता है मेजर, ठीक है, और एक बनता है आपका प्रोडक्ट माइनर।
One is major and another is minor, ठीक है। एक बनेगा आपका मेजर प्रोडक्ट और दूसरा बनेगा आपका माइनर प्रोडक्ट। अब हमें कैसे पता लगेगा? अब यहाँ पर आप देखिए, जब हमने यहाँ पर जैसे लिया था R C S C H two और यहाँ पर हमने लगाया था एच, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर कोई सा भी आपको सबस्ट्रेट दिया हो, जब हमने यहाँ पर क्या किया कि यहाँ पर हमने वीक बेस ले लिया, ठीक है, वीक बेस, वीक बेस हमने ले लिया और यहाँ पर हमने लगाया डेल्टा, यानी हमने हाई हीट दे दिया। जब हमने ऐसा यहाँ पर किया तो हमारा प्रोडक्ट जो बनेगा वो कैसा बन जाएगा, इवन बन जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ पर इवन elimination हो रहा है, इवन elimination होगा। और जब हमने यहाँ पर कोई वीक बेस ले लिया, सपोज कीजिए हमने यहाँ पर वीक बेस लिया, यहाँ पर हमने कोई सबस्ट्रेट लिया है, ठीक है, और यहाँ पर हमने यहाँ पर जो रिएक्शन कराया, यहाँ पर वीक बेस लिया जब और डेल्टा लगाया तो हुआ इवन, और सबस्ट्रेट के साथ हमने जब वीक बेस लिखा लेकिन हमने डेल्टा नहीं लगाया, मतलब हम यहाँ पर लो हीट दे रहे हैं, तब हमारा ये जो है वीक बेस जो है ये एज अ न्यूक्लियोफाइल बिहेव करेगा, और न्यूक्लियोफाइल की तरह जब ये बिहेव करेगा तो रिएक्शन होगा हमारा एस एन वन। क्लियर है? अब यहाँ पर एस एन वन हो रहा है। अब ई वन जो रिएक्शन होता है आपका, ई वन रिएक्शन एक्सोथर्मिक होता है या एंडोथर्मिक? अभी तक आपने काफी बार पढ़ लिया इस चीज को। जो ई वन है ये होता है एंडोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। ये मैं इसको यहाँ पे थोड़ा सा रफ कर रही हूँ। जो आपका ये ई वन रिएक्शन है, ठीक है, ई वन होता है आपका एंडोथर्मिक, ठीक है। एंडोथर्मिक रिएक्शन जो होता है वो कब फेवरेबल होता है? वो फेवरेबल, फेवरेबल होता है आपका हाई टेम्परेचर पे। हाई टेम्परेचर मतलब ग्रेटर देन 50 डिग्री, ठीक है। और जो आपका एस एन वन हो रहा है, मतलब जब ये वीक बेस जो है, हमने यहाँ पर वीक बेस लिया और हमने डेल्टा नहीं लगाया, मतलब हम यहाँ पर लो हीट प्रोवाइड कर रहे हैं, तब ये कैसे बिहेव कर रहा है एज अ न्यूक्लियोफाइल, मतलब यहाँ पर हो रहा है एस एन वन। तो जो एस एन वन रिएक्शन आपका होगा ये होता है आपका एक्सोथर्मिक, ठीक है। एक्सोथर्मिक रिएक्शन जो होता है आपका वो कब फेवरेबल होता है? वो होता है लो टेम्परेचर पे। लो टेम्परेचर मतलब लेस देन 20 डिग्री, ठीक है। तो ई वन होगा मतलब एंडोथर्मिक होगा, हाई टेम्परेचर पर फेवरेबल होगा। एस एन वन है मतलब ये एक्सोथर्मिक होगा, ये आपका लो टेम्परेचर पर फेवरेबल होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम समझ लेते हैं इसके बारे में। अब ये तो हमने देख लिया कि यहाँ पर क्या हो रहा था, अगर ये वीक बेस हमने लिखा था और हाई टेम्परेचर दिया था तो हुआ हमारा ई वन, और वीक बेस हमने लिखा और लो टेम्परेचर है तो हुआ हमारा एस एन वन, ठीक है। अब एक और पॉइंट हम यहाँ पर समझ लेते हैं कि जो हम यहाँ पर बोलते हैं ना ई वन को यूनिमॉलिक्यूलर elimination reaction, तो यूनिमॉलिक्यूलर हम इसको क्यों बोलते हैं, इसको कहीं पर आप नोट डाउन कर लीजिएगा, मैं इसको रफ कर रही हूँ।
जो आपका E1 रिएक्शन होता है इसको हम बोलते हैं यूनिमॉलिक्यूलर, यूनिमॉलिक्यूलर elimination reaction, ठीक है। अब हम लोग इसको यूनिमॉलिक्यूलर क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो आपका सबस्ट्रेट हमने लिया है इसमें देखिए कितने मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, एक कर रहा है यहाँ पे, तो जब एक कर रहा है तो हम एक के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, यूनी, एक ही मॉलिक्यूल है तो हमने बोला यूनिमॉलिक्यूलर। प्लस इसका जो रिएक्शन है इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर भी है वन, ठीक है, तो जब ऑर्डर वन है तो इसको हमने बोला यूनिमॉलिक्यूलर। प्लस इसमें जो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है आपका आरडीएस, यानी जो स्लोएस्ट स्टेप है, इसके पहले जो मैंने लिखा था अभी, तो जो आपका रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है वो यहाँ पर किस पे डिपेंड करता है, इस पे, ठीक है। मतलब यहाँ पे जैसे हमने लिया था ना R bond C H bond C S three, ठीक है, यही हमने लिया था ना, तो वो इस पे डिपेंड करता है, यानी कि जो आपका आरडीएस है उस पे डिपेंड करता है, ना कि इस पे, बेस पे। जैसे हमने बेस ले लिया, मान लीजिए हमने वाटर लिया या मिथाइल अल्कोहल या इथाइल अल्कोहल, उस पर डिपेंड नहीं करेगा, हमारा रेट डिपेंड करेगा सबस्ट्रेट के ऊपर। यानी जो आपका रेट है ये किस पे डिपेंड कर रहा है, rate is equal to K, और अगर हमने ये लिया है तो आप इसको लिख लीजिए R C H C S three X, इस पे डिपेंड कर रहा है आपका रेट। क्लियर है ये चीज? मतलब अगर आपने इसके रेट को दोगुना बढ़ा दिया तो आपका जो रिएक्शन का रेट है वो भी डबल बढ़ जाएगा, ट्रिपल कर दिया तो रिएक्शन का रेट भी ट्रिपल इंक्रीज हो जाएगा। लेकिन वहीं अगर आपने ये बेस जो लिया है, अगर मिथाइल अल्कोहल सपोज कीजिए आपने लिया है, इसके कॉन्सेंट्रेशन को आपने डबल कर दिया तो उससे रेट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, रेट पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा। अगर इसके आपने कॉन्सेंट्रेशन को डबल किया या ट्रिपल किया उससे रेट पे कोई फर्क नहीं आएगा। रेट पे सिर्फ फर्क पड़ेगा किससे, सबस्ट्रेट के कंसंट्रेशन से। इसको अगर आपने डबल किया तो रेट डबल इंक्रीज हो जाएगा, ट्रिपल किया तो ट्रिपल इंक्रीज हो जाएगा। तो यही चीज होती है। यूनिमॉलिक्यूलर हम इसलिए बोलते हैं इसको क्योंकि इसका ऑर्डर वन है, इसमें सबस्ट्रेट में सिर्फ एक मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहा है, इसलिए हमने बोला इसको यूनिमॉलिक्यूलर। आई होप आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट आ रहा है आपके मन में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कर दीजिए और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.